हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में बनाने वाली हूँ गाजर का हलवा। मैं उसमें कुछ अलग ट्विस्ट लेकर आई हूँ। ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मैंने गाजर का हलवा के लिए गाजर को कद्दूकस करके ले लिया है और कुकर में मैंने एक गिलास पानी, बड़े गिलास से एक गिलास पानी रखा है और उसमें मैं ये गाजर, कटे हुए गाजर जो है उसे मैं उबालने के लिए डाल दूँगी। सारे गाजर को उबालने के लिए डाल दूँगी। अगर आपके पास कद्दूकस करने वाला नहीं है तो आप चाकू से पतले पतले काट कर उसे आप कुकर में उबाल सकते हैं। कुकर कुकर में ना उबाल कर आप तो कढ़ाई में भी उबाल सकते हैं। मैं कुकर में चार विसल तक उसे रखूँगी। चार विसल होने के बाद मैं उसे उतार दूँगी। जब तक मेरा कुकर ठंडा हो रहा है तब तक मैं काजू को पीस लूँगी। मैंने कुछ काजू लिया है, उसमें मैं एक कप छोटे कप से, चाय वाले कप से एक कप दूध डालूँगी। आपके पास दूध नहीं है तो आप पानी भी डाल सकते हैं। इसे मैंने ये देखिए पीस लिया है, महीन करके पीस लेना है। अब मैं ये देखिए गाजर मेरा अब ये पूरा कुकर में मैंने जो डाला था वो पक चुका है। मैंने ये दबा कर देख लिया है। मैंने पैन चढ़ा दी है गैस पर। अब मैं इसमें घी लूँगी। इसमें ध्यान रखिए दोस्तों, आप घी अगर कम खाते हो तो आप कम डालिएगा, लेकिन घी जितना ज़्यादा डलेगा गाजर के हलवे में उतना ही टेस्टी होगा। आपके बच्चों के लिए तो घी अच्छा ही है, खासकर ठंड में देना चाहिए और और कभी भी और समय में भी देना चाहिए। बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है। मैंने ये घी डाल दिया है, गर्म हो चुका है। अब मैं ये अपने उबले हुए गाजर इसमें डाल दूँगी और इसे मीडियम फ्लेम पर हल्का भून दूँ, भून लूँगी। इसे मैं अच्छी तरह से चलाकर और कुछ देर के लिए इसे पाँच मिनट के लिए ढककर रख दूँगी, ताकि इसमें से हल्का हल्का जो इसका पानी है वो निकले और जो थोड़ा पकना गाजर जो भून जाए, उस घी के साथ अच्छी तरह से मिल जाए और घी भी पक जाए तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। इसे अच्छी तरह से भून लेना है, दबा दबा कर थोड़ा हल्का इसे दबा दबा देना है ताकि ये मिल जाए। ये देखिए गाजर कितना अच्छा लग रहा है। और इसमें मैं पिसे हुए काजू ऐड करूँगी। ये देखिए लग रहा है कि मैं इसमें क्रीम डाल रही हूँ। और बात मानिए दोस्तों, का पिसे हुए काजू हलवे में डालने के बाद उसका स्वाद और बढ़ जाता है। एकदम लगता है कि हम काजू का खीर खा रहे हैं। ये देखिए इसे मिलाने के बाद मैं इसे कुछ देर के लिए मीडियम फ्लेम पर इससे भी पकाऊँगी। ये भी खूब अच्छी तरह पक जाए और इसमें मैंने दो चार इलायची, हरी इलायची तोड़कर डाल दिया ताकि इसका जो सुगंध है बहुत ही अच्छी आए और टेस्ट। ये मैंने अपने स्वाद अनुसार चीनी इसमें डाल दिया है। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उतना आप इसमें अपने स्वाद अनुसार डाल लीजिए। चीनी को मैं मिला, पूरी अच्छी तरह से मिला दूँगी और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा, लो भी कर सकते हैं, अच्छी रहेगी ताकि कुछ देर पके। इसमें और थोड़ा पकने के लिए ऊपर से मैं और घी डालूँगी। आप भी इसमें ऊपर से घी डाल दी, घी कच्चा नहीं लगेगा, पक जाएगा। घी तो थोड़ा गर्म होने पर ही पक जाता है। इसे देखिए मैं ऐसे ही रख दूँगी और इसे मैं ढक दूँगी। इसे थोड़ा देर ढकने के बाद मैं इसे देखें, देखिएगा घी चारों तरफ घी फैल गया है। ये देखिए चारों तरफ घी कितनी अच्छी तरह से फैल, कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा है। पंजाब में खासकर गाजर का हलवा इतने ऐसे ही घी में, लबालब घी में रहता है। ये देखिए अब मेरा लगभग गाजर का हलवा अब रेडी है। कितनी अच्छी तरह से इसमें का सारा पानी सोख गया है। ये देखिए पता ही नहीं चल रहा है कि मैंने इसमें काजू डाला था, लेकिन हाँ खाने खाने में जो इसका टेस्ट आएगा बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। आप एक बार ट्राई कीजिए। मेरी इस जी मैं मैंने जो ट्रिक अपनाई है आप भी एक बार ट्राई कीजिए। ये देखिए मेरा गाजर का हलवा रेडी है। मैं अब इसे गार्निश कर रही हूँ। इसमें मैंने नारियल, बादाम और काजू डाला है। आप भी इसे बनाइए और खाइए।